नमशकार आज हम बनाने जा रहे हैं वेजिटेरियन्स के लिए एक स्पेशल रोगन जोश और इसको हम कश्मीरे में बोलते हैं अल रोगन जोश अल जिसको आप हिंदी में काशी फल सीता फल या कदू भी बोलते हैं और बहुत ही टेस्टी बनती है और काफी एजी है यह रेस कαशी फल लिया है यह जिसको अपक अब कदु भी बोलते हो पर आपको जो लेना है वह है जो पीला वाला होता है जिसका जो बाहर का milli प्रिक करेंगे तो यहां पर हम आपके सारे जो पीसिस है उनको प्रिक करेंगे उसके बाद मैंने यहां तेल गरम करने के लिए रखा था तो अब मैं इसमें थोड़े थोड़े बैचेश में काशी फल को जो है तो हम फिर उसको दूसरे साइट से फ्राइय होगे तो मेरी रेसिपिज को तेखकर आपको पता चले ही क्यों होगा कि कश्मीरी लोग जो है तो तेल में fry करने से अल्रेडी बुहो थी ये soft हो जाते हैं फिर उनको पकने में ज्यादा time नहीं लगता तो यहां देख सकते हैं यह एकदम soft हो गई हैं यहां पर हमने तेल काफे सारा लिया था fry करने के लिए तो अब हम extra तेल इसमें से निकाल देंगो जितना तेल आपको च अब तेल में बुल लेंगे जब तो इसका थोड़ा सा flavor निकल के नहीं आ जाए फिर हम इसमें डालेंगे डेटी स्पून कश्मिरी लाल मिर्ष पॉडर और एक टेबल स्पून दही और इसको आच्छी तरह से तेल में बुल लेंगे अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी मैं इसमें डालोंगी शुंठ पॉडर एक टीस्पून और आदा टीस्पून हल्दी और एक टीस्पून सौंफ का पॉडर तो हमारे यहां सौंफ का पॉडर जो है बहुत इस्तिमाल किया जाता है इसे ग्रेवी जो है गाडी हो जाती है और उसका flavor भी बहुत अच्छी तरह क्या होता कि जो कदू होता है फीका होता है तो फिर उसे मजा नहीं आता है थोड़ी से मिठाश में होनी चाहिए तो कदू एड करने के बाद मैं इसको एक बार अच्छी तरह से उभालोंगी अब विसको तब तक कि अब तक इसकी ग्रेवी एकदम गाडी ना हो जाए तो प पर क्रेश कर लूँगे फिर हम इसको हलके हाथ से mix करेंगे ताकि यह जो गरमसाले की flavors इसमें अच्छी तरह से आ जाए अब हम इसको डखके एक मिनट तक फुल आच पर उबाल देंगे और फिर इसका गैस बन कर देंगे और इसको दस मिनट तक हम ऐसी डखके रखेंगे तो यहाँ पर देखें दस मिनट हो गए हैं अब हम चेक करेंगे अल रोगन जोश एक दम रेडी है सर्व करने के लिए आप इसको रोटी नान चावल किसी के सा दब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद